Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपके लिए एक एप्लीकेशन लेकर आए हैं जो कि स्पेशली क्लास टेंथ के बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कई बार हमारे बोर्ड एग्ज़ाम में पूछा जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन हमारा है कि write an application to your principal requesting him to issue your transfer certificate. यानी कि अपने Principal के पास आपको एक एप्लीकेशन लिखना है जिसमें अपना Transfer Certificate इशू कराने का रिक्वेस्ट करना है। और स्पेशली हम इसमें लिखते क्या है कि हमारे फादर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं जिनका ट्रांसफ़र किसी और ज़िले में किसी और जगह पे हो गया है और पूरी फैमिली के साथ हमें उस ज़िले में जाना पड़ेगा और वहाँ पे अपनी एजुकेशन को जारी रखने के लिए मुझे अपने Transfer Certificate की ज़रूरत है। तो जनरली यही रीज़न इस एप्लीकेशन में दिया जाता है। तो जैसा कि इसका जो फॉर्मेट होता है ये तो आपको पता ही है कि एप्लीकेशन का फॉर्मेट क्या होता है। सबसे पहले यहाँ पे आप टू लिखेंगे और इसके बाद लिखना है द Principal और फिर नीचे आपको लिखना है स्कूल का नाम और उसका स्थान लिखना है कि कहाँ पे वो स्कूल है। तो जैसे हमने यहाँ पे लिखा to the Principal R R T inter college Gaighat Basti. अब टू के ठीक नीचे आपको यहाँ पे सैल्यूटेशन लिखना है सर। टू के ठीक नीचे होना चाहिए सर और यहाँ पे आप कॉमा लगाएंगे। तो आप लिख सकते हैं कि most respectfully I beg to say, starting ऐसे ही करते हैं सभी एप्लीकेशन का कि most respectfully I beg to say, यानी कि बहुत ही सम्मान के साथ मैं ये कहना चाहता हूँ, मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ that my father who has been working here as junior engineer since 2016, कि मेरे पिताजी जो यहाँ 2016 से जूनियर इंजीनियर के रूप में काम कर रहे हैं, has been transfer to Gorakhpur, और उनका ट्रांसफ़र गोरखपुर हो गया है। Has been transfer to Gorakhpur, उनका ट्रांसफ़र गोरखपुर हो गया है। अब इसके बाद नेक्स्ट लाइन से आप लिखेंगे कि आई देयरफॉर रिक्वेस्ट यू, इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ to issue my Transfer Certificate, मेरा Transfer Certificate जारी करने के लिए, so that I may join another college there, ताकि मैं वहाँ कोई और कॉलेज ज्वाइन कर सकूँ। So that I may join another college there, ताकि मैं वहाँ एक नया कॉलेज, एक दूसरा कॉलेज ज्वाइन कर सकूँ। अब सबसे नीचे आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि I shall be highly obliged to you, I shall be highly obliged to you, यानी कि मैं आपका बहुत आभारी हूँगा। तो इस तरह से आप ये लेटर लिखेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे टू लिखना है, फिर इसके नीचे लिखेंगे थोड़ा बगल में द Principal, और इसके ठीक नीचे लिखना है स्कूल का नाम जिस स्कूल में आप पढ़ते हैं, R R T inter college Gaighat, और यहाँ पे प्लेस लिख देना है जैसे हमने यहाँ पे लिखा बस्ती। अब टू के ठीक नीचे आपको लिखना है सर, जो कि सैल्यूटेशन कहलाता है, और यहाँ पे कॉमा लगा देंगे सर के बाद। फिर अगली लाइन से आपको लिखना है most respectfully I beg to say, बड़े ही सम्मान के साथ मैं आपसे ये निवेदन करता हूँ, दैट माय फादर, कि मेरे पिताजी, who has been working here as junior engineer since 2016, मेरे पिताजी जो यहाँ 2016 से जूनियर इंजीनियर के रूप में काम कर रहे हैं, Has been transfer to Gorakhpur, उनका ट्रांसफ़र गोरखपुर हो गया है। अगर आप और कोई रीज़न देना चाहते हैं तो आप सीधे कह सकते हैं कि that my father is a government employee. आप इसको और शॉर्ट तरीके से लिख सकते हैं कि my father is a government employee and he has been transfer to Gorakhpur. इस तरह से आप इसको लिख सकते थे। तो हमने यहाँ पे एक रीज़न दिया है कि आई बैक टू से, मैं यह निवेदन करता हूँ that my father who has been working here as junior engineer since 2016, जो यहाँ पे 2016 से जूनियर इंजीनियर के रूप में काम कर रहे हैं, has been transfer to Gorakhpur और उनका तबादला गोरखपुर हो गया है। I therefore request you to issue my transfer certificate, इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि आप मेरा Transfer Certificate जारी करिए, so that I may join another college there, ताकि मैं वहाँ एक दूसरा कॉलेज ज्वाइन कर सकूँ। I shall be highly oblige to you, मैं आपका बहुत आभारी हूँगा। अब इसके ठीक नीचे आपको यहाँ पे बाएं साइड में ही डेट लिखना है और आप चाहें तो डेट डाल भी सकते हैं, नहीं तो इसको ब्लैंक भी रख सकते हैं। और इसके बाद राइट कॉर्नर में आपको यहाँ पे लिखना है योर्स ओबेडिएंटली और नीचे X Y Z, yours obediently X Y Z. इस प्रकार से आपको ये एप्लीकेशन पूरा लिखना है। I hope आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसको बहुत ही शॉर्ट तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से Transfer Certificate जारी कराने के लिए अपने Principal के पास ये एप्लीकेशन लिख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। Thanks for watching.